This video is sponsored by V-Guard.
हालांकि मैं कुछ आंकड़े पढ़ रही थी कि पहली चीज तो ये कि मात्र 27 सीटों का फासला था पिछली बार, जीत और हाथ हार का अंतर 27 सीटें, उनतालीस सीटें ऐसी थी जिनमें जीत और हार का फासला वोट के लिहाज से तीन प्रतिशत से भी कम था, और जहां हार का अंतर इतना क्लोज हो तो अभी की मौजूदा फाइट राजस्थान की, आपका कैलकुलेशन, आपका ऑब्जर्वेशन?
गरिमा जी, मुझे लगता है कि पिछले बार कांग्रेस की विक्ट्री हाइप ज्यादा थी, ऐसा लगता था कि कांग्रेस ने तो bjp को ध्वस्त कर दिया, लेकिन देखेंगे आप कि ऐसा हुआ नहीं था। दोनों के दोनों पार्टियों के बीच में अगर आप वोटों का फासला देखें तो इतना बड़ा फासला नहीं था, सीटों का अंतर आपने बताया। तो bjp पिछली बार चुनाव तो हारी, लेकिन ऐसा नहीं है कि bjp का सफाया हो गया जैसा 2013 में कांग्रेस का सफाया हो गया था।
एब्सोल्युटली, हाँ।
मैं बात जो कहने की कोशिश कर रहा हूं कि bjp हारने के बाद भी एक तरह से उनका उनका जो वर्चस्व है राज, राजस्थान की राजनीति में बना रहा। ये जरूर है कि पिछले 5 साल में bjp के बड़े नेताओं का का एक की एक्टिविटीज राजस्थान में शायद हमें बहुत ज्यादा देखने को नहीं मिली। जब मैं बड़े नेताओं का जिक्र कर रहा हूं तो मैं स्टेट के बड़े नेताओं का जिक्र कर रहा हूं, लेकिन bjp की अपनी पैठ बनी हुई है राजस्थान में। पिछला चुनाव हारने के बावजूद भी उनकी हार बुरी तरह से बुरी तरह से नहीं हुई थी और पैठ बनी हुई है। आ, ये स, ये सारी बात इस ओर संकेत करते हैं कि चुनावी मुकाबले में bjp और कांग्रेस दोनों मजबूती से डटे हुए हैं और कांग्रेस की
ला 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 ला।
Rahul, Rahul.
तन के साथ मन को जगाओ वी गार्ड वाटर हीटर्स के संग। We guard.
मजबूती का कारण बहुत सीधा सीधा है। ashok gehlot सरकार ने जो पिछले 8-10 महीनों में तमाम स्कीम्स, तमाम योजनाओं की घोषणाएं की हैं, सात गारंटी की जो बार बार बात हो रही है, इन सब से ashok gehlot सरकार की जो के जो प्रदर्शन का जो प्रदर्शन है, उनके कामकाज के बारे में लोगों की राय बहुत बुरी नहीं है। तो कुल मिला के आप देखें कि आपको कोई वेव नजर नहीं आता, ना तो ashok gehlot के खिलाफ कोई भारी नाराजगी दिखाई पड़ती है, ना कोई बड़ा बड़ा आकर्षण दिखता है, और यही बात कमोबेश bjp के लिए अप्लाई होती है।
हम्म तो संजय जी,
तो कुल मिला के तो यही लगता है कि इंटरेस्टिंग चुनाव है, अभी कुछ समय बाकी है, हमें थोड़ा इंतजार करना चाहिए और देखना चाहिए चुनाव किस ओर एक तरह से टर्न लेता है।
हाँ, हम्म नहीं, लेकिन जिस तरीके से भ्रष्टाचार को मुद्दा बनाने की कोशिश की जा रही है, लाल डायरी को बार बार पटल पर रखा जा रहा है, महिलाओं के प्रति अपराध को भी bjp ने पूरी तरीके से एक एज देने की कोशिश की और घोषणा पत्र में भी पूरी तरीके से विमेन सेंट्रिक bjp नजर आ रही है और महिला मतदाता आधी आबादी कहा ही जा रहा है। ये कितना बड़ा फैक्टर है और ये किसकी तरफ पलड़ा झुकता हुआ नजर आ रहा है संजय जी?
देखिए, महिला वोटरों की अगर आप बात करें तो सिर्फ राजस्थान ही नहीं, अगर आप मध्य प्रदेश की बात करें, छत्तीसगढ़ की बात करें, सारे राज्यों में मुझे लगता है महिला वोटर अब एक अहम भूमिका निभा रही है। ऐसा नहीं है कि अचानक महिला मतदाताओं की तादाद बढ़ गई है, तादाद तो पहले भी उतनी ही थी जितनी आज है, लेकिन इनकी अहमियत बढ़ी क्यों है? क्योंकि इनकी भागीदारी बढ़ी है, इनका टर्नआउट बढ़ा है। पहले पुरुषों के मुकाबले इनका टर्नआउट कम होता था, तो महिला वोटरों की तादाद होती थी, लेकिन ये वोट देने नहीं आते थे। आज ये बढ़ चढ़ कर वोट कर रहे हैं। मैंने तीनों राज्यों का जिक्र किया, दो अन्य राज्य जहां वोट हो रहे हैं, जहां पे चुनाव हो रहा है, तेलंगाना चाहे मिजोरम, सारे जगहों पर महिला वोटरों की तादाद काफी ज्यादा है, महिला वोटरों का टर्नआउट ज्यादा है। और ये भी अब देखने को मिला है कि एक खास पार्टी की ओर वो झुकते हुए दिखाई पड़ते हैं, और वो खास पार्टी कौन सी पार्टी है? वो उसी पार्टी की ओर उनका झुकाव दिखाई पड़ता है जो रूलिंग पार्टी होती है, जो महिलाओं से संबंधित सारे कार्यक्रम लेके आती है।
हम्म यानी कि महिलाएं इतनी कैलकुलेटिव है संजय जी की घोषणाओं पर भरोसा नहीं कर रही, आजमाए हुए पर भरोसा कर रही, ऐसा मान ले?
तो कई अलग-अलग राज्यों में ये दिखता है कि अगर आपने ऐसे ऐसी योजनाएं लाई हैं, नहीं नहीं, दोनों दोनों चीजें हैं। एक तो है कि वादे करना, घोषणाएं करना, और एक चीज डिलीवरी देना। तो डिलीवरेबल्स का ज्यादा इंपैक्ट है और घोषणाओं का ज्यादा इंपैक्ट नहीं है।
हम्म
और ये सिर्फ महिलाओं पे लागू नहीं होता, ये सारे वोटरों पर लागू होता है।
हाँ,
लेकिन महिलाओं पे की चर्चा इसी के लिए होने लगी है क्योंकि उनका टर्नआउट बढ़ता जा रहा है।
तो ये तो ashok gehlot को एज दे रहा है ना।
इन अगर आप मध्य प्रदेश के कल चुनाव की बात करें और उसके पहले छत्तीसगढ़, तो हमने एक फैक्टर की बात की कि ये ashok gehlot को एज दे सकता है, लेकिन आपने करप्शन की बात की, आपने लाल डायरी की बात की, ये भी हम जानते हैं कि congress के भीतर के बीच में ashok gehlot और sachin pilot के बीच जो मनमुटाव, अब अगर घमासान ना भी कहें तो पार्टी में उतनी एकजुटता नहीं है, आज है, लेकिन ये कम से कम पिछले तीन चार सालों में नहीं दिखाई पड़ा।
हाँ। हाँ। नहीं, बिल्कुल घमासान कह सकते हैं संजय जी।
तो एक तरफ कुछ चीजें ashok gehlot को एज देती है, तो कुछ ऐसी भी चीजें हैं।
अगर आला कमान के इंटरवेंशन के बावजूद ashok gehlot कह रहे हैं कि भाई मुझे, मैं सीएम की कुर्सी छोड़ना चाहता हूं, लेकिन कुर्सी मुझे नहीं छोड़ रही, और sachin pilot आगे से बढ़कर कह देते हैं कि खुद को घोषित कर देने से कोई मुख्यमंत्री नहीं बन जाता, गद्दार कहते हैं, मानसिक दिवालिया कह देते हैं, तो घमासान इससे ज्यादा और क्या होगा।
हाँ नहीं
लेकिन तुहिन सिन्हा भाई, जितना घमासान इनके यहां उतना, हाँ
नहीं घमास नहीं, मैं ये कह रहा था घमासान पहले था, इन दिनों ये नहीं कह सकते कि घमासान मचा हुआ है।
नहीं, अभी 10 दिन पहले की बात कह रही हूं मैं आपसे, 31 अक्टूबर को बयान आया sachin pilot का, 31 अक्टूबर को कहा कि खुद को घोषित कर देने से सीएम थोड़ी बन जाता है, विधायक दल तय करेगा, आला कमान तय करेगा कि मुख्यमंत्री कौन होगा।
संजय जी, हाँ, Alka, coming back to you.
ठीक है, हाँ ठीक है, नहीं आप जिस बात का जिक्र, आप जिस बात का जिक्र कर रहे हैं, आ, उसको आप घमासान कह दें या कहें कि भाई कंपटीशन में तो लोग रहते हैं, और मुझे नहीं लगता है कि इस बात में कोई बहुत ज्यादा घमासान जैसा चीज मुझे दिखाई पड़ता, क्योंकि मनमुटाव तो है, सब जानते हैं, लेकिन अगर आप तमाम नेता चुनाव लड़ते हैं तो सबकी महत्वाकांक्षा होती है और इसमें कोई खराबी नहीं है कि दो अगर बड़े लीडर हैं और उन्हें लगता है कि पार्टी चुनाव जीत के आएगी, तो जो बात sachin pilot ने कही उसमें कोई खराबी नहीं है।
हम्म हम्म हम्म
जो पार्टी हाईकमान तय करेगा वो मुख्यमंत्री बनेगा।
ठीक है। अब तुहिन सिन्हा, आपकी पार्टी कह रही है कि एंटी भारत सेल जो राजस्थान में एक्टिव है, सक्रिय है, हम सेल बनाएंगे, प्रोब कराएंगे अगर सत्ता में आए। आपकी पार्टी कह रही है कि भ्रष्टाचार इतना जबरदस्त है, लाल डायरी में किस किस का राज दफन है, लेकिन ईडी सीबीआई की कितनी जबरदस्त रेड हुई, कोई अरेस्टिंग तो हुई नहीं।
देखिए, सीबीआई या ईडी किस प्रकार से काम कर रही है इस पर हम नहीं घुसते हैं, क्योंकि मैं आपको पहले भी समझा चुका हूं कि अगर ईडी पर हमारा नियंत्रण होता तो आज से एक डेढ़ साल पहले हेमंत सोरेन जेल जा चुके होते। तो वो अपना काम करती रहेगी। लेकिन मैं आपको बता रहा हूं कि आज पिछले साढ़े नौ साल हो गए केंद्र में bjp की सरकार की, लेकिन अगर आप जमीन पर घूमें, राजस्थान में घूमें या कहीं भी और घूमें, तो नाराजगी भाजपा के विरुद्ध नहीं है, नाराजगी congress के विरुद्ध है। क्योंकि जहां जहां इन्होंने पिछले दो सालों में सरकार बनाया उन राज्यों में आर्थिक बदहाली लेकर आए और जनता आज घबरा रही है कि ये जहां जहां सरकार बनाएंगे, जिस राज्य में भी बनाएंगे, वहां जो है सरकारी जो अफसर है उनको, उनको उनके पास वेतन नहीं, वेतन पे करने के पैसे नहीं होंगे।
हम्म हाँ।
तो इस प्रकार का डर आज जनता में बैठ गया है congress के खिलाफ।
हम्म
और देखिए, आप, मैंने दो मुद्दे गिनाए, पिछले एक दो साल से यही यही बोलते थे, अनएम्प्लॉयमेंट के बारे में बात करते थे, ये इन्फ्लेशन के बारे में बात, बात करते थे। आज दोनों के डेटा बता रहे हैं कि अनएम्प्लॉयमेंट हो या इन्फ्लेशन, वो पिछले तीन चार सालों के न्यूनतम स्तर पर है। इनके पास मुद्दे नहीं है तो ये गाली गलौज कर, गाली गलौज पर उतर आते हैं।
नहीं, ये कौन सा तुहिन सिन्हा, फिर उस पर आऊंगी तो तकलीफ होगी आपको। ये कौन सा डेटा आप ले आ रहे हैं?
आप तीन तारीख तक प्रतीक्षा करिए।
आप राजस्थान को नंबर टू, अगर एक सेकेंड मैं इसको थोड़ा सा करेक्ट करके आगे बढ़ना चाहती हूँ, हालांकि मुद्दा मेरा है नहीं।
नहीं, ये तीन नहीं, आप लगता है थोड़ा लेट पढ़ती हैं पेपर
आपने कहा राजस्थान में अनएम्प्लॉयमेंट टॉप सेकंड पर है, हरियाणा की बात कर लीजिए, फिर जिसको आप बेरोजगारी को सबसे कम स्तर पर बता रहे हैं वो दूसरा डेटा आप ले आते हैं, वो एनएसएसओ का डेटा ले आते हैं आप।
ना। आप हरियाणा से, आप आप हरियाणा जब चुनाव, हरियाणा, हरियाणा में जब चुनाव होगा तो हरियाणा के भी अनएम्प्लॉयमेंट पे बात करेंगे। लेकिन इस वक्त जो पार्टी पूरे आज से छह महीने पहले तक पूरा कैंपेन ही जिनका था हमारे विरुद्ध, अनएम्प्लॉयमेंट और इन्फ्लेशन के विरुद्ध।
हाँ। हम्म हाँ।
हाँ।
के, के, के मुद्दों पर आज उनके पास मुद्दे नहीं रह गए हैं और इसीलिए ये विभाजनकारी
हम्म।
गरिमा
मानसिकता से जो है कास्ट सेंसस का डिमांड करते हैं। लेकिन जो कास्ट जो कास्ट सर्वे इनके राज्यों में हुए हैं, छत्तीसगढ़ में और कर्नाटक में, वहां ये साझा करने के लिए भी तैयार नहीं है, क्योंकि इनको पता है क्या लिपापोती हुई है सर्वे में। और कांग्रेस की इस विभाजनकारी मानसिकता के से पूरा देश और पूरा विशेष तौर पर जिन राज्यों में चुनाव हो रहे हैं वहां की जनता आज बहुत सचेत हो गई है कांग्रेस के की मंशा से।
तो जितने केंद्रीय मंत्री उतार दिए आपने, गजेंद्र सिंह शेखावत, राज्यवर्धन सिंह राठौर, जितने तमाम बड़े चेहरे थे आपके पास सब उतार दिए।
गरिमा
अगर इतने कॉन्फिडेंट थे आप, आपको लगता था Rajasthan is not as tough fight, सारे मुद्दे आपके फेवर में है, तो ये अस्तबल के सारे घोड़े खोलने की जरूरत क्या थी?
नहीं, आपने आप देखिए, आपने नहीं, अगर आप ये वर्तमान भाजपा का स्वभाव जानती हैं तो ये भाजपा वर्तमान भाजपा का स्वभाव जानती है तो हम लोग आक्रामक लोग हैं, हम शांति से नहीं बैठते हैं, हम हम अपने विपक्ष को जो है लाइटली नहीं लेते।
हम्म
और यही कारण है कि इस बुलंदी के साथ हम साढ़े नौ साल के बाद भी हम नए नए राज्यों में अपना स्थान बना रहे हैं और अभी लोकसभा चुनाव भी जीतेंगे।
हम्म
तो आक्रामकता जो है वो हमारे हमारी तेवर है,
I don't know network.
ठीक है, अलका लांबा
आक्रामकता हमारे स्वभाव में है। ये पुरानी कांग्रेस पार्टी नहीं जो हम हम लोग छुट्टी पे नहीं जाते हैं।
आक्रामक, हम्म बड़ा लाइट सा एक ये सटायर भी आया अलका लांबा। तो राहुल गांधी को क्यों लगता है कि Rajasthan is a close fight? Alka ji, Vinod ji.
देखिए, राहुल गांधी के बारे में एक बात मैं बताऊं, राहुल गांधी <clears throat> उन नेताओं में नहीं है जो हवा हवाई बातें करें।
अच्छा,
वो काम आम ठीक है, भाषण जब वो देंगे चुनाव सभा में तो वही बोलेंगे जो नेता को बोलना चाहिए कि मध्य प्रदेश में डेढ़ सौ पार, राजस्थान में सवा सौ पार, या तेलंगाना में सत्तर सत्तर पार, अस्सी पार, जो भी। लेकिन जब निजी बातचीत आप उनसे करिए, इंटरव्यू करिए, तो रियलिस्टिक बात करते हैं। और उन्होंने उनका जो फीडबैक था उसके हिसाब से राजस्थान में वो मान के चल रहे थे कि क्लोज फाइट है।
हम्म उसका कारण क्या है?
उसका कारण ये है कि एक तो रिवाज सरकार बदलने का, दूसरा sachin pilot ashok gehlot के का लगातार झगड़ा चला, उससे कुछ सामाजिक वर्गों की नाराजगी का, तीसरा लॉ एंड ऑर्डर का मुद्दा, भ्रष्टाचार के आरोप, और bjp की मेहनत, bjp की जो एक इलेक्शन मशीनरी है, देखिए इससे कोई इनकार नहीं कर सकता कि bjp की इलेक्शन मशीनरी कांग्रेस की तुलना में बहुत ज्यादा मजबूत है। नतीजे कुछ भी आए लेकिन bjp आखिरी ओवर तक चुनाव लड़ती है, बिल्कुल आखिरी बॉल तक खेलती है, तो वो भी है। और राहुल गांधी इन, इन यथार्थ को जानते हैं और वो ये भी जानते हैं कि कैसे गुजरात में कांग्रेस पाला पहुंचते पहुंचते सांस उखड़ गई थी उसकी 2017 में, मतलब 80 सीट पर अटक गई थी, जबकि और bjp 99 पे आ गई थी। अगर वो चुनाव ढंग से लड़ती तो congress शायद जीत जाती वहां लास्ट में जिस तरह से। तो इसलिए राहुल गांधी ने जो कहा कि वहां हाँ तथ्यपरक था उनका, ये पंद्रह बीस दिन पहले या एक महीने पहले की बात है।
वो फैक्ट्स पर कहा। हम्म हम्म हाँ हाँ, एक महीना पहले राहुल गांधी का बयान।
एक महीना अब क्या स्थिति है, अब राहुल गांधी के बारे में राहुल गांधी से पूछा जाएगा तो क्या कहेंगे, मैं नहीं कह सकता। हाँ। मैं उस बयान का विश्लेषण मैं ये, ये, ये करता हूँ इस रूप में।
तो अलका जी, क्या sachin pilot और ashok gehlot के बीच की तीखी बयानबाजी जो साढ़े चार साल आला कमान के लिए सिरदर्द बनी रही, जीत भी गए तो भी वो सिरदर्द जारी रहेगा या फिर sachin pilot को सेंटर में ले जाकर कहीं अकोमोडेट किया जाएगा? ashok gehlot तो जाएंगे नहीं।
देखिए, श्री श्री राहुल गांधी जी जब जयपुर में एयरपोर्ट पे उतरे तो उस समय उनके एक तरफ गहलोत जी थे, दूसरी तरफ sachin pilot थे, और वो वीडियो बहुत वायरल हुआ कि हम एकजुट हैं और हम राजस्थान जीत रहे हैं।
हम्म
भाजपा मात्र लाल डायरी के सहारे अपने काले कारनामे छुपा रही है। क्या है काला कारनामा? क्यों प्रधानमंत्री मोदी जी डबल इंजन की सरकार इस बार नहीं कह रहे, डबल इंजन मुंह पे नहीं आ रहा, क्यों? क्योंकि मणिपुर डबल इंजन के तहत जल रहा है, मिजोरम जाने की हिम्मत नहीं दिखाई और इसलिए आज ये लोग बात कर रहे हैं। वसुंधरा जी, जितना आपने कहा, खुद आपके पैनल में बैठे वरिष्ठ पत्रकारों ने, लोगों ने कहा कि वसुंधरा जी 5 साल सड़कों पर उतरी ही नहीं। आप एक तरफ कहती है महिलाओं के खिलाफ अपराध इतना था, कानून लॉ व्यवस्था की बात करती है, लेकिन वसुंधरा जी खामोश रही और वसुंधरा जी तब भी खामोश की गई जब प्रधानमंत्री जी वहां पर पार्टी के फंक्शन पे जाते हैं महिला आरक्षण कानून की वाहवाही लेने के लिए, और मंच पर वसुंधरा जी होती है पर वसुंधरा जी का भाषण नहीं होता।
हम्म सब ठीक है अलका जी, लेकिन sachin pilot और ashok gehlot में से एक को चुनना पड़ेगा।
राहुल गांधी का नहीं,
अगर संयुक्त संयुक्त अगर लीडरशिप में चुनाव लड़ेंगे तो sachin pilot अपना क्रेडिट तो मांगेंगे ना।
नहीं, हमें गरिमा जी, चुनने का काम राजस्थान की जनता कर रही है, हमने अपने उम्मीदवार उन्हें सौंप दिए हैं और चुनने की बात थी तो एक मुख्यमंत्री बना था, एक उप मुख्यमंत्री बना था और सचिन जी प्रदेश अध्यक्ष भी थे।
हम्म
आज वही सचिन जी वर्किंग कमेटी के सम्मानित सदस्य हैं और पूरी पार्टी के साथ कंधे से कंधा मिलाकर राहुल जी और भारत जोड़ो यात्रा की मैं बात कहूंगी, मैजिक जो कर्नाटक में काम आया वो तेलंगाना में, मध्य प्रदेश में और राजस्थान में एक तरफ मैजिक चलेगा भारत जोड़ो यात्रा का और दूसरी तरफ इनका सांप्रदायिकता का जो कार्ड है, परिवारवाद मुद्दा बना रहे थे।
हम्म
कौन बना कर्नाटका का भाजपा का अध्यक्ष?
हम्म
अपना जो येदियुरप्पा जी मुख्यमंत्री पद से भ्रष्टाचार के आरोपों में हटाए गए, उनके बेटे को कर्नाटक की कमान सौंपने वाले बेटों पर हमला करते हैं। ईडी भेजी उन्होंने ashok gehlot जी के बेटे
लेकिन महिलाओं का मुद्दा परेशान कर सकता है अलका लांबा, आधी आबादी है, परेशान कर सकता है, टॉप में है एनसीआरबी के डेटा में।
परेशान नहीं कर सकते नहीं, मैं आपसे कह रही हूँ हमारे लिए चिंता का विषय है।
हम्म
महिला सुरक्षा, महिला सशक्तिकरण, उनको महंगाई से राहत देना हमारी प्राथमिकताओं पर है। हम उसे उसको लेकर चिंतित हैं, गंभीर हैं और हमारे पास उसका रोड मैप है कि दस हजार रुपए सालाना महिलाओं को महंगाई से राहत के लिए हम उनके जेब में डालने वाले हैं। पांच सौ का एलपीजी सिलेंडर रहेगा और जिस
अपराध का जवाब पैसा, अलका लांबा, अपराध का जवाब पैसे, पैसा कैसे हो सकता है?
भाई
अपराध को अपराधियों को निपटा जा रहा है।
हाँ।
कर सरकार भाजपा की तरह अपराधियों के साथ नहीं खड़ी है, इस बात की आप भी गवाह अपराध में शरण दे रहे हैं।
ठीक है संजय जी, अब बड़ा एक मोट, ठीक है अलका जी, हाँ ठीक है संजय जी, अब बड़ा एक मोटा सा 199 सीटों पर चुनाव हो रहा है और 200 के हिसाब से देखें तो 101 मेजॉरिटी का आंकड़ा, किसको कहां खड़ा हुआ देख रहे हैं आप?
<laughs> किसको कहाँ खड़ा देख रहे हैं? अगर ऐसा कोई थर्मामीटर होता जो बिल्कुल बुखार पारा नाप लेता सही सही, तब तो बहुत आसान होता। मुझे नहीं लगता कि इस वक्त मैं बहुत स्पष्ट तौर से कहने के मैं सक्षम हूं कि कौन सी पार्टी आगे है और कौन सी पार्टी पीछे है। मुझे लग रहा है मुकाबला अभी हो रहा है, अभी भी कम से कम सात आठ दस दिन बचे हुए हैं वोट डलने में, 25 तारीख को चुनाव होना है और इस वक्त कह पाना तो बहुत मुश्किल है कि कह, इस वक्त कह पाना तो बहुत मुश्किल है कि कौन सी पार्टी आगे और कौन सी पार्टी पीछे है।
एक हफ्ता, अगले शनिवार को। हम्म
चुनाव दो दिन पहले भी बदलता है, तो मुझे लगता है थोड़ा इंतजार करना चाहिए।
तो विनोद जी, इस सवाल का जवाब बहुत छोटा सा।
देखिए, महिलाओं महिलाओं वाला मुद्दा जो आपने उठाया, महिलाओं का मुद्दा निश्चित रूप से एक मुद्दा है, bjp उसको उठा रही है। लेकिन आज एक और घटना हुई है और मुझे लगता है ये महेश जी को अंदाज होगा कि आज मल्लिकार्जुन खड़गे जो है वो भरतपुर में वैर में वैर में थे, वैर में उस इंजीनियर के घर गए जो दलित इंजीनियर है, वाल्मीकि इंजीनियर है, जिसकी पिटाई उस विधायक ने की, कांग्रेस की जो तीन टाइम के विधायक हैं और जिनको पार्टी से ने टिकट नहीं दिया, उनके खिलाफ मुकदमा चल ही रहा है और उनको bjp ने टिकट दे दिया।
वैर में थे। हम्म एब्सोल्युटली। हम्म हम्म
कलिंगा नाम है या मलिंगा नाम है, क्या नाम है मलिंगा जी को।
हम्म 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 मलिंगा। हम्म हम्म
तो वो एक दलित वाला मुद्दा जो है ये अब कांग्रेस उठा रही है। मल्लिकार्जुन खड़गे का जाना ये बताता है और उन्होंने फिर भाषण में कहा कि हम उनको न्याय दिलाएंगे। तो एक तरफ महिलाओं का मुद्दा bjp उठाएगी तो दलित वाला मुद्दा जो है वो कांग्रेस उठा रही है।
हाँ, हालांकि फौरी घटनाओं का कितना असर होता है गुजरात ने भी समझाया, मोरबी पुल टूटा गुजरात के इलेक्शन से ठीक पहले, लेकिन हाँ अन्य राज्यों से नहीं हो सकती।
गुजरात की तुलना माने राज्यों से मत कीजिए, गुजरात एक अलग मॉडल है, वहां मोदी जी के सामने सब बेकार है।
हाँ लेकिन हाँ ठीक है, तो ऐसे में हम्म
वहां जो जिस वक्त मोदी जी पहुंचते हैं तो फिर सारी चीजें एक तरफ हो जाती हैं और गुजरात माने narendra modi जी का चुनाव हो जाता है, चाहे भले वो कहीं का चुनाव हो।
ठीक बात। महेश चंद्र शर्मा, 200 में से कितनी सीटें कांग्रेस, कितनी bjp?
देखिए, अभी ये ये जो बात है, बड़ा कंटेस्ट जो है हमारे यहाँ राजस्थान में, अंततः जाकर के ये मुकाबला जो है मुद्दे आरोप प्रत्यारोप से ऊपर उठते उठते एकदम जातिगत आधार पर होना शुरू हो जाता है।
अच्छा,
अंतिम बात जो है वहीं जाकर के अटकती है।
हाँ,
अब आप ये देखिए, पिछला जो अगर bjp का जो चुनाव रहा है 2018 में, तो आपने देखा होगा कि आनंदपाल सिंह का एक एनकाउंटर हुआ था, तो सारे राजपूत जो थे, जो bjp की तरफ जो थे, वो एकदम रिवर्स हो गया, तो उसने मतलब परिणाम को बहुत प्रभावित कर दिया था।
हम्म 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 तो क्या ये जातिगत जनगणना, ओपीएस का मुद्दा, विमेन सेंट्रिक स्कीम्स, भ्रष्टाचार का मुद्दा, ये तमाम मुद्दों के इर्द गिर्द चुनाव सिमटता हुआ दिख रहा है कि, और जैसा राहुल गांधी ने कहा कि Rajasthan is a close fight, तो जितनी चुनौती कांग्रेस के लिए है उतनी ही चुनौती bjp के लिए भी नजर आ रही है। कि दिलचस्पी चुनाव में उस वक्त तक रहेगी जब अगले हफ्ते शनिवार का ठीक यही वक्त होगा, अगले शनिवार का, जब हम इस पर भी चर्चा कर रहे होंगे कि कितने प्रतिशत वोटिंग हुई, कौन कितना करीब जनादेश के सत्ता के पहुंचता हुआ राजस्थान में दिख रहा है। तब तक के लिए इंतजार। sabse bada sawal में फिलहाल इतना ही, आप इजाजत दीजिए। प्रणाम।
sabse bada sawal.
This video is sponsored by V-Guard.